डॉक्तर बाबा साहब आमबेढकर ओपन उनिवरसिटिक विद्याथियो रजेश्यास्त्र विशैमा टीवाईबी ए अंतर गत, पेपर नंबर 6 आधुनिक पारतिये राजने तिक विचार तारावो अंतर गत, एकम नंबर 5 महादेव गोविंद रानडे अंगेनू छे, औने तेना सामाजीकने धार्मिक विचारो अगावना विडियो लेक्चर माँ टेमना इतिहास अंगेनू अर्थकटन अने राजकिये विचारो अर्थिक विचारो नी समझूती आपने प्राप्त करीशुम। आजना आव लेक्चर नी समगर रूप रेखा आ प्रकारेनी रह शे, तमने स्वाध्य रूपे उनकेटला छेले प्रस्णा पूछी, चेथी तमने परिक्षा लक्षी पन मार्ख दर्शन मली रहे। खासकरेने आजना वेडियो लेक्चर नो मारो मुख्य उद्देश ए छे, के तमने महादेव गोविंद रानडेना भार्तिय इतियास ना अर्थकटन अंगेना आने राजकी अने आर्थिक विचारो जानी शको। सवप्रथम एना भार्तिय इतियास ना अर्थकटन अंगेना विचारो आपने समझिया। भार्तिय इतियास नू अर्थकटन अंगे एमने जे समझूती आपी छे। तो हिन्दू समाजमा आचरवामा आवता केटलाक क्रूर अठ्वा तो अमानविय रिवाजोनू तेमने सक्खत महादेव गुविंद रानडेये टीका करी छे। आम छेता तेमने हिंदू मान्यत आवो अने परमपरावनों तेमने समपोन विरोज ना कहिरो पन खरेखरतो हिंदू परमपरानों तेमने गवरवत हो तुझ भार्तिय लोको इश्वरना प्रति पात्र लोको छे। एवो पन तेमने कहिं आतों। भार्तिय इतिहास नू एमने करेलू जे अर्थकटन छे ते महत वानू छे। कारणके राष्ट्रवादनी एमनी विभावनाना विकास नू ए आधार छे। तेमनी दरष्टिये इश्वरनी इच्छा आनू सार इतिहास नू विकास आकार ले छे। बारतना लोकोने जुद्दा जुदा आक्रमनो नू जे सामनो करवो पईडो। तेमां इश्वरने इच्छा नू संकेत रहेलो छे। आ आक्रमनों ये भारतना लोकोने विज्या लोको। अने तेमनी संस्कृति मा थी नौ शिखवानी। अने पूतानी एक आगवी अस्मीता गुमावी दिधास शिवाई अन्या सामाजीक अने सांस्कृतिक परंपरावो मा जेपन काई उत्तम छे तेनों स्विकार करवानी तक पूरिवाडे छे अने एटला माटे अपने आजना आ लेक्चोर मा तेमना मराठावोनी सत्ताना उद्भोव विशे औने भारत मा ब्रिटिश शाषन संबंधित विचारोनी खास समझूती आपने प्राप्त करेशूं परतना इत्यास मां इसलामनी भुमी का विशे एमनाशूं विचार हता एपन जान्मों रस्प्रद अने जरूरी छे इसलामिक परंपरा साथे नी आंतर क्रिया थे भारतिय समाज औने संस्क्रूती सम्रुद्ध बैना छे ते महादेव गोविंद रानडे मन्ता आता आ संदर्भ मा तेवो धार्मिक दर्शननी भक्ती औने सुफी परंपरावोनु उदारन टाके छे आ आंतर क्रिया ना परिणा में आपने त्यां जे समन्वित संस्क्रूती विक्सी तेना थी तेवो प्रभाविध्या छे भक्ती आंदोलन हिनुदर्मना पुनह अर्थकटन माथी उदभवेल अने सुफी चड़वल इसलामिक विश्वदर्षन ना पुनह आकलन माथी जन्मेल ना आ मानविय तत्वना तेवो घणा मोटा प्रसंशकता विविद प्रवाहो औने परंपरावो ना मिश्रणने परिणा में ललित कड़ावो स्थापत्य औने विजी सर्जनात्मक प्रवृत्यों मां जे नविनता औने सुखरता आविया एना थी पन तेवो खुबज प्रवावित्या आता अने एटला माटे तेना संदर भी हवे आपने विजी एक मराठावो नी सर्था ना उद्भव विशे रानडे ना सुखरता एपन समझे रानडे मराठा इतियास ना उन्डा अभ्यासी आता अने ब्रिटीश इतियास कारोए तो मराठा इतियास नुझे जे रिते विक्रूत चित्रन कईरू अतु एना थी एखुब नाराज हाता शिवाजी ना व्यक्तित वथी तेवो खुबज प्रभावित्या अता अने मराठा ओना उद्भव पाच्छल रहेली जी आखी एतिहासिक प्रक्रिया छे तेनु तेमने उन्डान थी अभ्यास केड़ो अतों मराठा अंजोलन ने ओतानी आग्वीज फिलसूफी अने हेतु हता ए दर्शाववा माटे एमने तर राइज ओफ मराठा पावर नामनों एक प्रसिद्ध निबंध लेख होतों राणडे ने द्रश्टी है मराठा ए मराठी भाषा लोकुद्वारा शरू थयेली महान सामाजी अने राजकी ए चल्वर नू परिणामतु राणडे एव बन जणावियो के मराठा राज्य शिवाजी पछी पण अस्तित्वमा रह्यू अनेमना मुर्त्य पछी एक सुचालीस वर्ष सुधी एनों जारे बाजू विस्तार थतोर्यों मराठा सत्तान उद्वव ए राष्ट्रिय उन्मेश थो भाषा धर्म साहित्यनी सहियारी कडियो थी जोडायेली लोकोन ए एक राष्ट्रिय आविरपावतो जे एक आगवास स्वतंत्र राजकीय अस्तित्वनी जंखना करतो होतो राणडेनी द्रश्टिये मराठा सत्तान उद्वव एक केवल राजकीय क्रांती नहाती तत्व तह एक सामाजिक क्रांती आती आ सामाजिक क्रांती राजकीय क्रांती नी पुरो गामी आती और याने राजकीय सत्ता माटे नी भुमी का तैयार करे महारास्ट्र नी भक्ती चल्वर ए सोडमी सदी नी युरोप नी प्रोटेस्टन्ट चल्वर जेवी आती बद्धा प्रकार ना जड कर्मकांडो अने वर्गीय के वर्णीय जे पिदभावो सामेना जे बहुरुपी प्रतिकार जेवी जे भक्ती चल्वर के समतावादी अने शुद्ध तथ्य पर भार्मुक्ती एक नैतिक चल्वर आते महादे गोविंद रानडेनी त्रस्टी ए आ बाबत इपुरुवार करे छे के राजकीय परिवर्तन पहला समाज सुधारना थवी जोई ये राजके परिवर्तन पहला समाजिक सुधारा शिवाजीना नेत्रुत्व हैठल मराठा ओए सत्ता प्राप्त करी तेमा शिवाजीनी जे अद्भुत शक्तियोनों फालो छे सौथी विशेश छे एवु तेव मानता आता शिवाजी ये विपाजक वलणोंनों सामनों करी संगठित थईने संघर्ष करवानी लोकोने प्रेरणा आपे मराठा राज्य लोकोना रदईमा उंडे सुधी क्या खुपी ग्यू अने एतला माटे ज अनिक प्रतिकुलताओ छता एट टकी शेक्वु मराठा राष्ट्री आविर्भाव काईमी स्वरूप धारन करी सेक्व नहीं कारण के एमा विराद्रेनी भावना अने आत्मसिष्टनी उनपते मराठा वो आधुनिक राज्यानी स्थापना करी शेकाने एनू पन कारण हतु कारण के एमाटे ना जुरूरी जे गुणों जोई है अथ्वा तो लक्षण होवा जोई है ए त्यारनी जे ग्नाती प्रथा प्रवर्तिती हती तेना कारणे तेने विक्षाव वास्षक्य ना पोता निज ग्नाती माटे नू अभिमान और बिजी ग्नाती प्रत्यनी जे संकुचित ताहती उद्वता यती जे आने तेना कारण थाईने सामाजिक एकतानी जे बुनियाद रचावी जोई है ते रची शकाए नहीं समाज ना विविद विभागोनी प्रगती सिद्ध करी शकेवी उदार समाज विवस्था विक्षाववा मा तेमने सफरता मड़ी मराठा साशन ना मोध पाठ प्रत्य आंगली चिंधता रानडे ये लख्यू के प्रयासो फले निश्फळ गया प्र निश्फळता खुद एक प्रकारनों सिक्षण बनी जे उदात गुण और लक्षण एक प्रजा तरीके आपने केलवा जोईए और ब्रिटिश मार्गदर्शन हेठड सववे एक थाउँ जोईए येव शिक्षण एना थे मड़ियो भारत मां ब्रिटिश साशन विशे जो रानडे ना विचारो आपने समझे तो रानडे येव मानता आता के भारत परना ब्रिटिश राज्य ने एक प्रकारनों देवी स जनकेत गणता आता कारण के एमनी जे विचार तारा आती के अथ्वा एमनों जे दर्ष्टी कोना तो एनुसार भारत वासियो ब्रिटिश मार्गदर्शन हेठड आवे ए इश्वर नी इच्छा आती भारत वासियो इश्वर पसंद करेला लोको छे आने इतला माटा एवी स एमने कोई संकान आती पन तेवो उताना भुतकाल नी बेडियो थी मुक्त थाए इमाटे एमने ब्रिटिश लोको ना मार्गदर्शन नी जरूर छे तेम तेवो मानता आता परतिय समाजना बोधिक नैतिक औने सांस्कृतिक आरुग्यने विदेशी शाशन्थी खणुबदु नुक्षान पोईचू छे तेम तेवो मानता आता एनी तेमने प्रतिती थय यतिव आपड़े कई शक्ये ने आम छे ता उध्योगोनी स्थापना बजारोनु संचालन आधुनिक बिन सांप्रदाइक सिक्षन अंग्रेजी भाषानु ग्णान तेम जुदी जुदी कड़ावो अने विग्णानों मा कुषलता आ बधाज क्ष प्रेत्रों माँ भारतियों ब्रिटिश अनुभव माँ थी खनु प्राप्तकरीशएका छे अने प्राप्तकरीश के तेम छे त्यवोगोनी द्रस्टी ए ब्रिटिश अरोनु ताथे नु जोडान देश माटे एक लांबी सेक्षनिक प्रक्रिया आते जे भारत ने पोता नाज आत्मसाक्षार मां मदद दुरूप थाई तेम हती तेवो मानता आता बृतिश अथे ना असंपर्क मां थी बोधपाथ लेवानों तेमने देशवासियों ने अनुढद कही रहता कारण के ते वो मानता आता के पारत जेवा महान देश कायव माटे एक कोई थी दबायलो नहीं रही शके वेला के मोडा आदेशना लोको ए श्वरना संकेत अनुसार स्वशाशित समाज तरीके आगल वैधाविना नहीं रहे ब्रिटीश अरोना हाथ मा थे देश वासियोना हाथ मा सत्ता आव्याविना रहवानी ना थे तेवु तेमने खबर आती तेमने एवी श्रद्धा आते अने एटला मांटेज भारत वासियो इश्वर द्वारा पसंद थेला लोको छे एश रद्धा उपर भारत ना इतियास नू एमने अर्थ खटन आधारीत हतु अने ब्रिटीश अरोना संपर्क ने कारणे तेवु पुताना भुतकालनी बेडियो थी मुक्त थसे एवा विचारो आपने जोया हवे आपने वाद करीशू रानडे ना राजकिय विचारो नी रानडे ये आधुनिक भारत ना पईगंबर एमने गणवामा आवे छे। कारणके भारत ना भावी विकास ना राहनू तेमने दर्शन रजु कईरू होतु भोतिक प्रगतीना लाभ विश्य तेमने देशना लोकोने सभान करवानू प्रयास कईरू जेथी आ भोतिक प्रगतीना लाभोनू नैतिक और इस्ट जीवन हासल करवाना ताधनों तरीके उप्योग करी शकाए। अने आथेज राजकारणनू आध्यात्मिक करण करवा राजकीय फिल्सोफीनू तेमने प्रतिपादान कईरू आम छता राजकारणमा धार्मीक अथ्वा तो आध्यात्मिक सत्ताना उप्योग ना तेवो विरूधी अता आईवो आपने कई शकिये। तेवो उदार्मत वादमा मांदा आता। पन एना पायाना ख्यालो मां सुधारो करवानू तेमने प्रयास केरो। औने एटला माटे रानडे ना आगलना आप्रेजे विचारो समझे एमा तेना उदार्मत वाद अंगे ना विचारो। राज्यना स्वरूपने कार्यो विचेना विचारो। भाडतिय राजकारण विचेना विचारो। तेमना भाडतिय राष्ट्रवाद नी विभावना विचेना विचारो नी चर्चा करवी जरूरी बना छे। जेना थकी आपड़े एना विचारो भधारे सारे दिते समझे शक्या। सवप्रसम आपड़े एना उदार्मत वाद अंगे ना विचारो समझे। रानडेनों उदार्मत वादनों ख्याल तेमना नेतिकता सम्मन्धित से धान्त पर आधारी दतों मनुष्यनों विकास अने जीवनना बधाक्षेत्रों मा तेनी क्षमताओनों विकास थाए ए बधी मानव प्रवृत्तियोंनों ध्येये छे ए मान्यता पर एमनों नीति मत तानों सिध्धांत आधारे दतों गोविंद रानडेनी द्रस्टी ये आपना सवना जीवननों ध्ये तत्वत हा नेतिक छे तेमने लख्यू के मनुष्यनी बुद्धी जीवनना करतव्यों और तेनी तमाम शक्तियोंना विकास उतकर्ष और पूर्णत्वनी साधना ए द्वारा मनुष्यने संपूर्ण मानव बन्नावो ये आपनुन धे होवु घटे आमाटे राजकिय उतकर्ष सामाजिक मुक्ति और आध्यात्मिक प्रबुद्धता ए उद्धेश्यों सिद्ध करवानों प्रयास करवो जोई राणडे मध्यम मार्गी मोडुरेटर आता रेवो क्रांतिकारी प्रबुद्धती मा मान्ता ना आता एमनी राजकिय प्रबुद्धती तत्वत बंधारणी आते तेमनी आ प्रबुद्धती मा साधन शुद्धिव पर खास भारापवा मा एवो तो बीजु परिवर्तन बंधारणी यह संस्थाकिय सत्ताद्वार लावु जोए एनु खंडन करिने नहीं एवो पन ते ओमानता आता त्रीजु आंदोलन कारोये पहला तो बधाज उपलप्त जे कानोनी उपायो छे ते जमाव वाजोये पहला एम तेओ मानता आता अने सत्ता वाळाओना रदेपरिवर्तन माटे प्रयास करवा जोये एवी तमनी मानता आते आ पद्धती मा तेमने जिमके अरजियो करवी आवेदन पत्रों पर भाराईपो करण के स्थानिक प्रश्णों के जी हाडमारियो होई छे तेने दूर करवा माटे एस सफ़र थाई एवी विशेश संभावना छे ने आवी अरजियो औने आवेदन पत्रों निश्फड कदाच तोपन लोक्षाही औने राजकारण नी तालिम माटे ए उप्योगी छे तेम तेवो मानता आता एटले बंधार अरणिये पद्धती थी आगल उध्वाना तेवों हीमाहिया ते आता उदार्मत वाद्धी व्याख्या करता तेमने जणावियू के माध्यम मार्ग ए एनू आधार स्तंब छे मनुष्यना गवरव और व्यक्ती स्वातंत्रे माँ तेमने श्रधा व्यक्त करी राज्यना काईदावनू पालन करवानी फरज अने सुधारा माटेना अविरत प्रयासो ए धेयो तेमने उदार मत वादियो माटे निर्धारित कैरा उदार मत वादियो नू धिरे धिरे क्रमिक परिवर्तन नू होगु छोईये बंदार अनिया मार्गो द्वारा परिवर्तन ना तेवो हिमा यती अता जो आ आगे कुछ काईमी थोरणे करवी होई तो ए धिरे धिरे ज करी शकाए आम रानडे नू जे उदार मत वाद हतो ए प्रगति वादिय हतो यहमा कोई शंका न थे हवे राज्यना स्वरूपने कार्यो विशे ना कितलाक विचारू आपने समझे राज्यकिय अर्थकारूनना क्षेत्रों मा राज्यनी भुमी का विशे ना जे ब्रिटिश व्यक्तिवादियोना विचारो करता राज्य तेन्य ना नगरिकोनी सत्ता शानपण अने दया आने दान व्रुतिनू प्रतिने धेत्वा धरावे छे अने तेथी इज मानवीना जीवन मां तेने वदू विधायक भूमी का पचवानी होई एके लोकोना जानमालनू रक्षण करू एत्तो राजयनी फरज छेज पन साथे साथे लोकोनू जीवन वदू सम्रुद सुखी औने उदात प्रकारनू बने एज होवानू पन तेमनू करताविया छे राजयनू करताविया छे एड़े के राजयनू दियाई खरेखर तो नेतिक छे एम तेव मानता आता सुसन्सक्रूत जीवननी उच्चेकक्षाव सिद्ध कराववानू एक साथन छे करवानू साथन तेव मानता आता रानेडेनी द्रश्टी आधुनिक समयमा राजयके वर पोलीस कार्यो करीने संतोष मानीने बैसी रही शके एटलेनू कार्यक्षेत्र दिवसे दिवसे विस्तार पामी रही छे एम तेव मानता आता लोकोना सामाजिक कल्यान और सामाजिक प्रगती प्रत्ये पन पुझोये राजये नियमनात्मक पादक और विस्तर रणात्मक कार्यो करवा छोये जाहर जिवननु नियमन और अंकोष नू कार्य राज्ये बजावो जोई है सामाजे कूरी वाजो और मनुश्य द्वारा थता मनुश्यना सोशन ने अटकावा राज्यनी दंडशक्ती नो उप्योग थवो जोई है आव प्रांट तेमने उपन कईयों के राज्ये उत्पादक प्रवृत्तियों मां सामेल थवू जोई है लेके प्रसेश्ट उदार मत वादियों मान्ता आता के राज्ये आर्थिक बाबतों मां दखल गिरी कर्वीन जोई है पण रानडे नी एवी एक दलेल हते के अर्थ तंत्र ना चावीरूप क्षेत्रो जे छे एमा उद्योगो स्थापी ने राज्ये उत्पादक कार्यों करी शके अने राज्ये नू कार्य व्यक्तिनी उपक्रम शिल्टानों विकल्प बने तेओ इछता आता पर व्यक्तिनी उपक्रम शिल्टा वधू विशाण पाया पर पांग रे समाज मां सर्जनात्मक्ताने प्रोच्चाहन मले अने लोको मां एक प्रकारनी स्वावलंबनी भावना विक्से एमाटे राज्ये आगर आवु जुई एम तेवो मानता दा पूताना व्योहारोनु संचालन करवामा लोको सक्षम बने अने त्यार पछी राज्ये पूताने ए बधा माथी संकोरी लेवु जुई एकरान के आखरे तो राज्येना रक्षन अने अंकुष तो राष्ट्रने पूताना पग पर चालता शिखवा माटे नी काख घुडियो हो छे एम तेवो मानता आता एले के राणडे राज्येनी दर्म्यान गीरी अने वयक्तिक उपक्रम शिलता वच्चे योग्य प्रकार नी एक संतूलन समतूला जड़वाय ते बाबत उपर भारापता आता राणडे समाजवा दिन आता आम छता राज्येना वित्रानात्मक कार्योंना महत्वती सभान आता लोकोनी लकुत्तम जरुर्यातो पूरुप पाड़वानी राज्येनी फरज छे तेम तेवो मानता आता मिलकतना हक अने व्यक्तिनी स्वतंत्र उपक्रम शिल्ताना तेवो हिमाय ते आता आम छता धनीक लोकोना हको उपर केटलीक मर्यादाओ होवी जो ये एमपन तेवो मानता आता आजना आ लेक्चर मा आपड़े राणडेना इतिया संगेना अर्थकर्टनों राज्यके विचारों नी आपड़े समझुती प्राप्त करे इन शोट मा वड़े सारांश रूपे उकई शकिये के नियाई समान तान योग्वे विवहार पर आधारिच समाजनी स्थापना एमनू तेह यतु एकोई सिधान्त जड़ विचार मा मानता ना आता सामाजी कने आर्थिक विकास मा राज्ये विधायक पुमिका पजवी चुई एवी तेमनी दलेलाती भारती समान वित संस्कुरुती औने बधा समुहनू कल्याण ए भारतीय राष्ट्रवादी आधार श्रीला छे एवु तेमने स्थापित करियो तु देशना उद्योगी करण मा राज्ये अग्रेसर थाओ जोई तेमने आर्थिक क्षेत्र मां हिमायत करिया ती विद्यर्थियो अईया महादेव गोविंद राणडे ना राज्यकियो के आर्थिक बाबतोंगे ना विचारो सम्झावए नाव पर तमे प्रश्णता यार करी सक्षो अईया में संदर्प सुची पन आपेली छे जिनू विशेश वन्चेन तमे करी सक्षो आपसाव वे मने शान्ति थी साम्भणी ये बदल आपसाव नो खुब-खुब आभार फरिवार मलीशु नवाज कोई एकम ना मुद्धाव पर चरचा करवा माटे आपसाव ने तंदु रस्त स्वास्थेने शुबकाम नाव आभार स्वाध्या यहा पर्या मंता पहाँ